90 के दशक का वो दोर याद कीजिए जब बड़ी संख्या में भारतियों ने पश्चमी देशों का रुख किया तब ये धारना बनी कि भारत का इंफ्रास्रक्चर उतना मजबूत नहीं जो महामारियों को जेल सके कॉलरा, टी-बी, स्मॉल पॉक्स के अनुभव इस धारना को मजबूत करते गए मिडल कास के बीच विदेश से लोटना खास्तोर से अमेरिका या ब्रिटेन से लोटना बड़े गर्व की बात होती थी मगर अब वक्त बदल गया है, अब वहां से लोटने वाले दिखावा नहीं करते क्योंकि वहां कोरोना वाइरस का प्रकोप है कोरोना वाइरस से सबसे ज़ादा बुरा हाल इस वक्त अमेरिका का है साल 1892 में जब कॉलरा फैला तो अमेरिका ने सभी इमिग्रेंट्स को सीधे क्वारंटीन में भेज दिया आज यही अमेरिकन्स के साथ हो रहा है अमेरिका के राश्पती भारत से मदद मांगते हैं उन्हें COVID-19 के खिलाफ लड़ाई में गेम चेंजर बताई जा रही दवा हाइड्रोक्स और क्लोरोक्वीन चाहिए भारत इसका सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है कई और विक्सित देशों ने भारत से दवा मांगी है समय का अजीब खेल है कभी भारत को सपेरों का देश कहते थे यहां की संस्कृती और इसका मजाग बनता था आज वही दूसरे देश भारत के आगे नतमस्तक है इसराइल ब्रिटेन जैसे देशों के नेता खुल कर नमस्ते करते हैं हाथ मिलाने पर क्योंकि वाइरस संक्रमन का खत्रा है इसलिए नमस्ते सबसे अच्छा है अब ये बात जाकर पश्चमीन देशों को समझा रही है डबलू एचो ने भी भारत के कोविड-19 रिस्पॉंस पर बहुत तारीफ की है जिस तरह से भारत ने फैसले लिये और उन्हें धरातल पर लागू किया उससे दुनिया के देशों ने सबक लिया भारत में विदेशों को खूब सम्मान मिलता रहा है अथिती देवोभव हमारी परंपरा का हिस्सा रहा है मगर आज उन्हें विदेशों को शक्की नजर से देखा जा रहा है डर है कि कहीं वे कोरोना वाइरस लेकर ना आए हूँ सच बात तो यह है कि भारत लंबे समय से अमेरिका जैसे देशों का सईयोग चाहता रहा है मगर वैसा ही उदर से देखने को नहीं मिला मगर ये वक्त उन बातों का नहीं है बस एक उम्मीद है कि जब दुनिया इस महामारी से उबरे तो इस मिले सबक को जरूर याद रखे